आइए आज हम लोग m ke uccharan ke niyam जानते हैं। यूं तो हमारे देश के पूर्वी भाग के कई क्षेत्रों में इसे यम कहा जाता है, जो कि गलत है। यम नहीं होता भाई, M होता है, जिसे हिंदी में माँ कहते हैं। याद रहे, माँ नहीं, माँ, नजल साउंड है, जैसे मी, मैन, मैरी। और ये कॉन्सोनेंट लेटर है, हम सबको पता है English alphabet का तेरहवां लेटर है। जरा देखते हैं M कहाँ Silent hota hai। जैसे एक वर्ड है निमोनिक। निमोनिक का मतलब है it's a system of words और लेटर्स यूज्ड फॉर रिमेम्बरिंग समथिंग, यानी कि एक ऐसा ये शब्द या लेटर का सिस्टम होता है जिससे हम किसी चीज को याद करने की कोशिश करते हैं। जैसे कोई वर्ड मीनिंग याद करना हो या फिर टेबल्स याद करनी हो या कोई फार्मूला याद करना हो, तो हम एक सिस्टम बनाते हैं ना, ताकि हमको आसानी से याद हो सके। जैसे पार्ट ऑफ स्पीच को हम कहते हैं नापाक वीआईपी, ताकि नाउन प्रोनाउन सब आसानी से याद हो सके। वैसे तो मुझे एक ही वर्ड मिला है जिसमें M silent है। अगर आपके पास भी कोई ऐसे वर्ड हो, नॉलेज में हो, तो उसे कमेंट करके आप जरूर बताएं। आइए देखते हैं जरा M और डबल M में क्या फर्क है। देखिए, जहां पे डबल M होगा, जैसे हम्म हम्म हम्म, तो यहां पे डबल M को इस तरीके से साउंड आएगा हम्म। और किसी वर्ड के बीच में डबल M है तो उसको हम्म नहीं कहेंगे, बल्कि एज अ सिंगल M ही यूज करेंगे। जैसे summer, S U double M E R, summer, summer नहीं होगा, समर होगा। Can you think of two more words with double M in the middle? Put these words in your comment. अगर आपके नॉलेज में कोई ऐसे दो वर्ड हो जिनके बीच में डबल M आया हो तो कमेंट करके जरूर बताएं। English alphabet का चौदहवां लेटर एन है, जिसके उच्चारण के नियम हम अगली वीडियो में जानेंगे कि इसे न कहते हैं या अड़ा कहते हैं या अंग या अंगा कहते हैं या अड़ा कहते हैं। उसके अलावा एन कब Silent hota hai, इन सब का डिस्कशन नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों।